सबीका स्वागत फर्स्ट एर एसडिप एनिमल मनेजमेंट में आज हम पढ़ेंगे गाय का ड्यूरिंग एंड आफ्टर पार्चुरेशन उसका मनेजमेंट और केर बच्चा देते समय यानि ब्याते समय और उसके तत्पस्चात गाय की देखवाल कैसे करेंगे इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे तो ये तो हमें पहले पता ही है कि ऐसी गाय को जब वो को गाय ब्याने वाली है तो पांस से साथ दिन पहले हम उसको काविंग बॉक्स में ले जाते हैं छोड़ देते हैं काविंग बॉक्स के अंदर अकेली वहाँ है वेरी इंपॉर्टेंट रही ज़रूरी है और उस कख्ष को उसमें गाय को छोड़ने से पहले उसको डिस इनफेक्शन disinfectant से पूरा का पूरा उसको जिवानु रहित disinfection कर लें उसको disinfection परसव कक्ष को जिवानु रहित करना disinfection of carving box इसके कारण ये हैं निमन कारणों के लिए करना आउशक है स्वेम आदा पशू किसी रोग से जैसे mastitis, matritis retention of placenta आजेर रुकणा आदी से रोगरस्त नहीं हो जावे क्योंकि वो गाय बैहने महीं बैठेगी बैहने वली है तो अगर वहाँ पे अगर उसको नहीं किया वहाँ छिड़का उसका disinfectant का तो वो जो थन नीचे लगेंगे तो वहाँ से जो infection उसके धनों का जो मुह है स्पिंक्टर है उसके तुरू अंदर जा सकता है मैस्टाइटिस कौज कर सकता है मैट्राइटिस हो सकती है retention of placenta नवजात बच्चा भी किसी प्रकार के रोग जैसे नेवलील नेवलील में क्या क्या है सोजन हो जाएगी उसकी नवजाएगी अगर अच्छी तरह उसका cutting सही नहीं की जो मां का जोड है मां से जुडावाया मच्चे का बाहर अम्बलाइकल कोड उसको अगर आपने अच्छी तरह से नहीं काटा उस पे disinfectant या antiseptic नहीं लगाया अगर वहाँ जिवानों की टाणू है तो थोड़े से में problem create कर सकते हैं मच्चर मक्यों आदे के काटने से या मक्खी के बैठने से और उसके अंडे देने से maggot wound हो सकता है जहां से आप इसको काटोगे नेवल को किसी परकार के रोग जैसे मच्चर मक्यों आदे के काटने से पशू बचा रहे अन्य था उसके maggot wound malaria आदे रोग नहीं हो सके पशू तनाब मुक्त रखने के लिए अच्छे उत्पादन के लिए प्रजन सबंदी मिमारियों से मुक्ति के लिए आवशक है इसको जिवानु रहित करने के तरीके परसवक्ष की मरमत समय समय बरब करवाते रहना चाहिए ताकि अगर उसके अंदर क्रेकिंग्स आ जाती है फरश में या दिवारों तो वहां क्या होता है चीचड़ और मच्छर अपना आवास बना लेते हैं अगर आपने उसकी मरमत करवाली या उसके कुछ चिड़का विष्टने से किया आपने तो ये वहां अपना आवास नहीं बना पाएंगे परश में समय समय पर वाइट वाश करवाते रहना चाहिए परश में हवा के आवा गमन वेंटिलेशन की सुमिचित व्यश्था के लिए दिशा के अनुरूप खिड़कियां रोशन दान वे धरवाजियादी बने हो तथा मच्छों से मुक्ती वाली जाली लगी हो परसव कक्षमे प्रकास सुर्य की सिधी रोशनी में बिजली की समुचित व्यश्था हो परसव कक्षमे अच्छी क्वालिटी की कॉमल विच्छामन विच्छावे अत्वा प्रती दिन उसे बदलें ताके संक्रमन नहीं पहले यदि पशु के गरपात होया तो विच्छावन को जला दे येस, वेरी इंपोर्टेंट परसव कक्षमे पशु स्थानांत्र करने से पूरों समें DDT, BAC, आदी, पाउडर के गोल का ताजा ठिकाव कर दे फर्ष फिनायल आदी से दोकर सुखा कर विच्छावन विच्छा दे परसव कक्ष की नांद, मेंजर, पानी के बरतन अत्वा खेली आदी को समय समय पर साफ करे तथा हमेज़ा सुष्ट आजा पानी पशु को पलब्द करावे परसव कक्ष जब तक पशु रहे तब तक नियमित दिन में दो तीन बार गोबरादी को उठामे परसव के बाद तुरंत विच्छावन बदल दे परसव कक्ष की दिवारें साहवे चिकने हो तता उनकी नियमित सफाई होनी चाहिए अब है साइन ओफ एप्रोचिंग पार्चुलेशन परसव की लक्षन की गाए ब्याने वाली है उसके क्या लक्षन जैसे जैसे नजदीक आएगा समय ब्याने का तो क्या-क्या लक्षन जो हमें नजर आएंगे यह हमने उसमें देखने है इसमें गर्बित पशु ब्याने की परस्व पीड़ा शुरू होते ही पशु जुन्ड को छोड़ देता है तथा एकांत आइसुलेशन में रेना पसंद करता है पशु बेचैनी में सूस करता है तथा खाना पीना छोड़ देता है पशु के आएन अकार अडर का आकार बढ़ जाता है और थन खड़े वे तन जाते है उसमें दूद उतराता है यहां तक कि जो सौफ्ट मिलकरें गाएं उनमें तो दूद नीचे टपकनें भी लगता है पशु के ब्याने के एक दिन पुरब पैलविक लिगामेंट आपने पढ़ा है पैलविक केविटी पढ़ा है पैक्टोरल गर्डल पढ़ा है तो अगरीन में से आपके कुछ भी याद है तो पैलविक लिगामेंट जहां पे ग्लूटियल मसल है जहां पे टीका लगाते है पिछे वहाँ जो लिगामेंट है पैलविक वो डिले हो जाते हैं जिनको अपने पुड़े तोड़ना भी कहते हैं जाते हैं पूँच के दोनों तरफ टेंडनल लिगामेंट वे मास पेश यहां डिले हो जाती है, यही वो जगह है, उसमें टेंडन और लिगमेंट यह डिले हो जाएंगे, जिससे पॉंच के आधार के दोनों तरफ गड़े पड़ जाते हैं, जब पॉंच उबरी हुई दिखाई देती है, वल्वा फूल कर आकार में बड़ी हो जाती है, वल्वा ब बार मुत्र त्याग करता है, उठना, बैठना, पेट दर्द की बांदी, लात मारना शुरू कर देता है, पीट को लंबी करता है, आधी लक्षन पर दर्जिते हैं, अब यह बार-बार मुत्र क्यों करता है, क्योंकि हमने पिछे हार्मोन में पढ़ा, लेख तो ऑक्सीटोस रिलीज होगा, वो ऐसे में क्योंकि सर्विक्स को लेगी, यूट्रस में कंट्रक्शन होगे, तो ये दोनों ही काम करेगा, ओक्सीटोसिन, कंट्रक्शन ऑफ दा यूट्रस, कंट्रक्शन ऑफ दा यूरिनरी ब्लेडर, ये आमने पढ़ा है पीछे, ये पूछा जाएगा, दियान रखना इंपॉर्टेंट हैं, कि जोन यूट्रस में देख आता है पर बार-बार मुत्र क्यों करता है, यह दूद जब उतारता है, पर उत्र क्यों करता है, तो सिर्फ ये डूट्यू अक्सिटोसिन, हार्मोन का है, और ये जब ये उठना बैठना पेटदर्द की ब तो यह जिसको लेवर पैन भी बोलते हैं तो जब दर्द होता है तो लिटता है लात मारता है अगर वो सर्विक्स खुल गई है गाडा म्यूकस वल्वा से बाहर गिलने लग जाता है गाडा म्यूकस जिसे सर्वाइकल सील का पिगलनां भी कहते हैं जो सर्विक्स है उसकी सील यानिके खुलने शुरू हो गई है बशो खड़ा यह बैठकर जोर लगाता है तता परतुम पानी का थेला फर्स्ट वाटर बैग दिखाई देने लग जाता है फर्स्ट और सेकंड वाटर बैग फर्स्ट वाटर बैग में क्या होता है वेस्टेस अफदा फिटस और सेकंड में फिटस होता है तो यह पहला ब्लू कलर का ब्लूश ब्राउन कलर का थेला यह नजर आएगा दिखाई देने लग जाता है पर्सव के दोरान और पर्सव के पश्चाहत गाय की देखवाल करना यह पर्सव के दोरान और पर्सव के पश्चाहत गाय की क्या आप हम जो है देखवाल करेंगे यह है केरो मनेजमेंट अप काव डूरिंग और आफ्टर पार्चुरिशन 32 में पश्चु की देखवाल यह अभी हमने जो पड़े हो है लक्षन साइन ओफ अपरोची टू पार्चुरिशन अब देखवाल 32 में पश्चु की देखवाल में पर्सव कक्ष के अत्वा जहां पश्चु पर्सव कर रहा है वहां का वातावन एकदम शान्त होना चाहिए पर्सव करिया के दुरेना आप स्वयम पर्सव करिया को जल्दी करने है तू भाहिया साइता तब तक नहीं दे जब तक आफशकता नहीं हो भाहिय साइता जब भी ही करें जब बच्चे के दोनों पैर बाहर आ जाएं तथा मूंग उठने संदी नी जोइंट पर दिखाई दियानने था बच्चे की गर्दन मुड जाने के कारण प्रस्ती हो सकती है डिस्टो किया हो सकता है आपने स्व्बम डिस्टो किया पैदा कर दिया आपने क्या किया नी जोइंट पे हलका सा उसका मुँ था बच्चे का और सिर हलका सा उपर टच कर रहा था पहले वी उसमें एविटी में तो आपने क्या किया उसको खेंच लिया, दोनों पैरों को खेंच लिया तो ये तो बार सिर तो आया नहीं वो सिर यूं गोम जाएगा बैक सेक्ट तो आपने नॉर्मल को डिस्टोकिया में चेंज कर दिया इसलिए ये जल्दी कार्या करने वाला नहीं होता, इसलिए आप वीट करें, जब तक जुरूरत नहीं हो उसको साहरा नहीं लगाएं परसव क्रिया की तीन अवस्थाएं ये आपको पता है पर्थम परसव वस्था इस वस्था में गरवाशे का संकुचन बढ़ता है ये वस्था गाए में चार से दस गंटे की होती है, इसको अची तरह पढ़ लें ये परसव की तीन अवस्थाएं ये इम्पोर्टेंट हैं इस पर इम्पोर्टेंट लगा लें ये वस्था गाए में चार से दस कंटे की है, इस अवस्था में इंदरंतर गरवाशे की संकुचन के बीच का समय कड़ता है तथा संकुचन, कंट्रेक्शन जो है, वो स्ट्रॉंग होता है, ताकि बच्चा बाहर देखेला जा सके इस ही लिवर पेन भी, अभी आमने उपर अभी मैंने बताया आपको लिवर पेन भी कहते हैं अंत में इस अवस्था में पर्थम वाटर बैग बाहर आ जाता है ये अवस्था, ये स्वते ही स्वते ही फूट जाता है ये पहली अवस्ता, पहली अवस्ता है हमारे पास 4 से पहली अवस्ता जो है 4 से 10 गणटे दिविती अवस्ता इसके बाद पशुए एक जोरदार यूटराइन कट्रेक्शन करता है तता दूसरा पानी का थेला बहर आता है, जिसमें बच्चे के अगले पैर तथा सिर दिखाई देता है, इस समय एक तीवर कठोर गरवाशे का दूसरा संकुचन होता है, जिससे बच्चा बहर आ जाता है, संकुचन या, कंट्रक्शन होता है, जोर अंदर बच्चे को निकालने के लिए, यह दिवितिय व आता है, ता कर बच्चे को कींच कर भार निकाल सकते हैं, पर्षव की तीसरी अवस्ता, यह वस्ता पर्षव के बाद जेर अलसेंटा गिरने की है, जो चार से आट गंटे तक हो सकती है, पर्षव के बाद आप अशू को अजमाइन वे गुड का पानी पिलाएं, ताकि जेर असानी से इस समय पर गिर सके, लेकिन यह ध्यान रखना, अकेला गुड का पानी कभी नहीं पिलाएं, और ज्यादा कभी नहीं पिलाएं, यह ऐसी डोसिस कोज करता है, अगर आपने यह पिलाना भी है, तो आप उसमें ध्यान रखें, कि गुड के साथ मेथी, अजमाइन औ सौंट, काला नमक, यह जुरूर मिला करके उसको यह काड़ा पिलाएं, अकेले गुड का पानी पिलाने से ऐसी डोसिस हो सकती है, फिल्ड के अंदर बहुत केसे जमने ऐसे देखे हैं, जिन्नोंने गुड का पानी ज्यादा पिला दिया, वो गाई बैठ ही, इसको भी नोट करना, ऐसी डोसिस कोज करता ही, ज्यादा नहीं पिलाएं, इससे ज्यादा बढ़िया है, आप उसको गुड सुका भी खिला सकते हैं, अजवाइन अगर उसने मिला लोगे तो यह अच्छा रहेगा, सौंट और मेथी भी अगर मिलती है, तो यह अच्छे परड़क्ट्स हैं उसको एनरजी देने के लिए, परसव के तुरंत बाद नवजाद के मुह से वे नाक से तुरंत मिल को सठा दें, तता कुछ समय बाद खड़ा करके उसे खीस कॉलस्ट्रम को पिला दें, लेकिन कॉलस्ट्रम पिलाने से पहले, दो दो बार जो है चारों थणों में से थोड़ा दूद, एक बार जो है वो निचे जरूर टपका दें, क्योंकि जो थन का मुह है, इतने समय से उसके अंदर कहीं ना कहीं कोई ऐसा बैक्टीरियल प्लग बाहर है अगर कोई फंगल है, कोई बैक्टीरियल है, कोई सेंड का है, रेत है, कोई और किसी तने का जो आय में बच्चे के लिए नुकसान दायक हो सकता है, तो इसलिए पहले दो दौधार निचे मारते हैं, आपने देखा होगा है, यह जो ले मैन है, फारमर, जमी दार है, वो हमारे से मामले में समय दार होता है, कंई बाहरों केंदर, इस देखिए, यह उसकं द बाहरंही में ऐसक जमीन पर यह तो नहीं करनी चाहिए वो यह भी रॉंग है आपको किसी बरतन में लेनी चाहिए हो अगर बाइदावे कहीं उसमें कहीं इंफेक्शन हुआ आपने वाँ जमीन पर छोड़ दीर गाय वाँ बैठ दी और वो थन के अंदर इंफेक्शन चला गया तो आपके लिए बड़ी प्रॉब्लम क्रेट कर सकता है तो यह बड़ी बाटन बात है कोलेस्टरम को पिला दें इसमें इससे भी जल्दी गिर जाएगी क्योंकि पशू को पाउस ने लेटर डाउन के लिए ऑक्सिटोसिन हार्मोन के यह आवशकता होती है यह हार्मोन गरवाश है कि संकुच्चन को बढ़ा देगा येस परसव के बाद के देखवाद के एर एंड मनेजमेंट और आपकाविंग गाय के पिछले पैत योनी पूँच मल दवार आधी को हलके गरम पानी से जिसमें एक परसेंट लाल दवा अथवाने को एंटी सेप्टिक पदार डाली उसे दो देख़ा साब करके पहुंच देख़ा साब कपड़े से मादा पशु को नावजात बच्चे को चाठने दे ब्याने के तुरूत बाद पशु को गुंगने पाने में गुडवे अजवाइन का गोल बना कर पिला देवी घरम पाने में हो सके तो इसको वैसे ही बॉयल कर ले अबाड़ ले पशु के थनों को दोकरों ने पान्च छे धार बाहर निकाल कर यह पर्थम दूद कोलेस्ट्रम बच्चे को पिला दे अब यह देखे यहां बताया है उपर नहीं बताया है यह सही है मादा का पुर्ण दूद ना तो बच्चे को पिला में नहीं अडर को खाली करें नहीं था बच्चे के दस्त वैं न पुरुस्ता मादा को मिल्क फीवर हो सकता है पर्षव कक्ष के बिच्चामन को हटा दे तथा नई बिच्चामन बिचाएं ब्याने के 4-5 गंटे बाद पश्च को निमन गोल उर्जा पिलाएं यह अच्छा दिया इन्होंने 500 ग्राम गुड, 100 ग्राम मेथी, 100 ग्राम अजवाइन, 50 ग्राम सौट और 100 ग्राम कालन। इसको बाल कर ठंडा करके पश्च को बिला दे पश्चु के जेर 4-8 गंटे के अंदर गिर जानी चाहिए यह दिन नहीं गिरती तो पश्चु चिक्त से संपर करें पश्चु को बियाने के बाद 4-5 दिन तक साफ सवच गुड़ना पानी पिलाएं तथा दस्तावर 4 दलिया दाना 1.5 किलो वे गुड़ परती दिन चार पानी दिन तक देंगे देड़ दो किलो दाना और गुड़ चार पाइट दिन तक उसको देंगे खोशिश करें सुका गुड़ खिलाएं उसको जनली सुकाई देते हैं अगर आपने पानी मिलाएं के उस्तरें से बिलाया तो वो गड़बड करता है थोड़ा दे में ज्यादा नहीं किलाएं उसको दाने की मातरा देरी-देरी बढ़ाएं तथा संतुली ताहार पशु को दे में परसवाली मादा का दरबाशे 30 से 45 दिन में समानने अवस्ता में आ जाना चाहिए तथा पशु 60 से सतर दिन परसव के बाद ताम में आना चाहिए यदि ऐसा नहीं होता तो पशु चिकित्सक की राय लेने और दिखाएं अपरा का रुक जाना रेटेंशन ओप प्लसेंटा तो यह अब हम नेक्स्ट हमारे चेप्टर में करेंगे तो यह केर एंड मनेजमेंट ऑफ काउ डिरिंग एंड आफ्टर पार्चुरेशन यह अबने पढ़ा तो रेटेंशन ओप लसेंटा क्या है इसकी पूरी प्रक्रियाकों नेक्स्ट